हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो जैसा कि यहां पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि अगर आपको चार्ट पे इस तरह का CandlESTICK PATTERN दिख जाए तो यहाँ पे आपको क्या करना है। इसके बाद आपको अप साइड में यानी बाई साइड की तरफ जाना है या फिर नीचे साइड की तरफ सेल साइड की तरफ जाना है, ये पता करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और मैक्सिमम लोग क्या होते हैं, यहीं पे वो कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता क्या करें और अल्टीमेटली वो क्या करते हैं, अल्टीमेटली वो आपका रॉन्ग डिसीजंस ले लेते हैं और एज ए रिजल्ट वो अपना ट्रेड लॉस में ख़त्म करते हैं, यानी उनको यहाँ पे अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ता है। तो मैं आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहा हूँ कि अगर आपको इस तरह का CandlESTICK PATTERN दिखे, यानी यहाँ पे आपको एक बिग ग्रीन CANDLESTICK दिखे और उसके अंदर छोटा छोटा red green red green candlestick दिखे, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, किस तरह से इसको रिएक्ट करना है और यहाँ पे आपको क्या ट्रेडिंग डिसीजंस लेना। चलिए इन सबको मैं आपको चार्ट पे ले जाके बताता हूँ ताकि यहाँ पे आपको कंफ्यूज ना होना पड़े और अगली बार जब ये पैटर्न दिखे तो आप गलत डिसीजन ना करें और यहाँ पे आपको लॉस ना हो, लॉस की जगह पे आप प्रॉफिट बना पाए। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो हम चार्ट पे आ गए और सबसे पहले यहाँ पे हम बैंक निफ्टी के 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आते हैं। अब यहाँ पे लोगों को टाइम फ्रेम को लेके डाउट रहता है, तो यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं, 15 minute, 5 minute, 30 minute, 1 hour, 1 day, कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हम डिफरेंट अलग-अलग टाइम फ्रेम का एग्जाम्पल लेंगे ताकि आपको यहाँ पे समझने में आसानी हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एग्जाम्पल लेते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या आइडेंटिफाई करना है, एक आपको इस तरह का ज़बरदस्त ग्रीन कैंडल फाइंड करना और उसके अंदर छोटा-छोटा आपको रेड ग्रीन रेड ग्रीन कोई भी कैंडल हो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उसके अंदर कुछ कैंडल होना चाहिए। ये पैटर्न आपको चार्ट पे आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आइडेंटिफाई करते हैं, देख सकते हैं यही पैटर्न है जहाँ पे एक आपको ज़बरदस्त ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा और उसके बाद उसके अंदर green red green red candle का फॉर्मेशन मिलता हुआ दिख रहा। तो सबसे पहले इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या वो हम समझते हैं, फिर यहाँ पे हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में थोड़ा सा आसानी हो जाएगा, यानी इसके बेसिस पे हम अप साइड की तरफ जाएंगे या फिर डाउन साइड की तरफ जाएंगे, क्योंकि इसके बाद ये आपका अप साइड की तरफ भी ब्रेकआउट दे सकता है और डाउन साइड की तरफ भी दे सकता है। सिमिलरली इस एग्जांपल को देखें तो यहाँ पे भी हमें अप साइड की तरफ भी ब्रेकआउट मिल सकता है और डाउन साइड की तरफ भी यहाँ पे ब्रेकआउट मिल सकता है। और इस तरह के हमारे पास बहुत एग्जाम्पल है, यहाँ पे आप विप्रो के चार्ट में भी देख सकते हैं, इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा। फिर आप यहाँ पे निफ्टी में भी देख सकते हैं, यहाँ पे हम 5 मिनट पे आएंगे तो सब एग्जाम्पल को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम वापस से बैंक निफ्टी पे आते हैं और इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है, सबसे पहले नीचे से बाइंग मोमेंटम आ रहा है, बायर्स एक्टिव है। अब जैसे यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, क्या हुआ, बायर्स का जो स्ट्रेंथ है वो यहाँ पे क्या हुआ, कमजोर हुआ, यानी बायर्स का स्ट्रेंथ यहाँ पे वीक हुआ। अब बायर्स का स्ट्रेंथ क्यों वीक हुआ है, इसके पीछे दो रीजन हो सकते हैं। पहला कि यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है, यानी थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है, लोग प्रॉफिट बुक करें। और दूसरा रीजन हो सकता है कि यहाँ पे हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है, यानी यहाँ पे सेलर्स आपको हावी होते हुए दिख जाएंगे। तो दो रीजन में से कौन सा रीजन हुआ है वो यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, अगर यहाँ पे आपका प्रॉफिट बुकिंग हुआ है तो ये जो कैंडल फॉर्मेशन किया है ये आपका लगभग मोराबोजो CANDLESTICK का फॉर्मेशन किया है, जिसमें आपको कहीं पे भी टेल, शेडो या हॉलो पार्ट देखने को नहीं मिलेगा, पूरा का पूरा आपको सॉलिड पार्ट है, ऊपर में भी देख सकते हैं, नीचे में भी देख सकते हैं। मतलब इसका जो लोएस्ट पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, ये हमारा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अगर यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हुआ है तो ये सपोर्ट लेवल ब्रेक नहीं होगा, मैक्सिमम आएगा तो इस सपोर्ट लेवल को टच करेगा, फिर यहाँ से प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकल जाएगा अगर प्रॉफिट बुकिंग हुआ है तो। दूसरा कंडीशन क्या है कि अगर यहाँ पे हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है तो, तो अगर यहाँ पे हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है तो यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम प्राइस आपका इस पार्टिकुलर लेवल पे जाएगा, क्योंकि इसके ऊपर बहुत ज़्यादा सेलर्स एक्टिव है, बहुत ज़्यादा सेलर्स हावी है, और जैसे ही प्राइस इसके ऊपर निकलेगा तो हमें ज़बरदस्त सेलिंग देखने को मिलेगा। लेकिन अगर सेलर्स हावी हैं तो प्राइस इसके ऊपर निकलने ही नहीं देगा, मैक्सिमम आपका इस लेवल तक जाता हुआ दिखेगा। और यहाँ पे प्राइस देखिए इस लेवल तक गया और उसके बाद नीचे गिरना स्टार्ट हो गया और फिर नीचे साइड की तरफ ये ब्रेकआउट दे दिया। मतलब इस मूव से हमें क्या क्लियर समझ में आ गया कि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा, मतलब प्रॉफिट बुकिंग का यहाँ पे कोई चांस नहीं है, सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, सेलर्स यहाँ पे एक्टिव है और सेलर्स ने यहाँ पे स्ट्रेंथ गेन किया। मतलब अब यहाँ पे हमें कौन सा डिसीजन लेना, मतलब यहाँ पे अब हमें सेल साइड की तरफ जाना है। अब यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट क्या होगा, स्टॉप लॉस क्या होगा, टारगेट प्राइस क्या होगा, वो सब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ पॉइंट टू पॉइंट। सबसे पहले जैसे ही इस लाइन को ब्रेक करके नीचे कैंडल क्लोजिंग दे तो आपको क्या करना, अगला कैंडल ओपन होते ही सेल साइड की तरफ जाना। लेकिन अगर अगला कैंडल आपका ओपन इक्वल टू हाई बनाता है तो यहाँ पे हमारा जो ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल है वो इंक्रीज होकर लगभग आपका 80% के करीब हो जाएगा। अगर ये हाई नहीं बनाएगा फिर भी यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे तब हमारा एक्यूरेसी लेवल आपका लगभग 65 टू 70% करीब होगा। लेकिन जैसे ही ओपन इक्वल टू हाई बना हमें पूरा का पूरा श्योरिटी मिल गया कि ये ट्रेड हमें प्रॉफिट बना के देगा ही देगा। उसके बाद देखिए अगला कैंडल आपका यहाँ पे भी क्या बनाया, ओपन इक्वल टू हाई बनाया और जिस प्राइस पे ओपन हुआ है उसी प्राइस पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। यानी ये हमारा सेल साइड की तरफ क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा। यानी यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। क्लियर हो गया एंट्री पॉइंट। दूसरा स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस की बात करें तो ये जो लाइन है लोएस्ट लाइन, इससे थोड़ा सा ऊपर हम यहाँ पे एज अ स्टॉप लॉस रखेंगे। तो मेरा entry point stop loss clear हो गया। टारगेट प्राइस, उसके लिए हम स्विंग लो का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले देख सकते हैं इस पर्टिकुलर लेवल पे आपको मार्केट रुकता हुआ दिखेगा, तो सबसे पहला टारगेट हमारा ये हो जाएगा।
और टारगेट वन की बात करें तो सेम डे यानी इंट्राडे लेवल के बेसिस पे इसने टारगेट वन को हिट किया। और दूसरा टारगेट की बात करें, दूसरा टारगेट हमारा ये हो जाएगा जिसको अगले दिन इसने हिट किया। यानी प्राइस आपका कहाँ से कहाँ तक गिरा है, यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे थे इस पार्टिकुलर लेवल पे एंट्री लिए थे जो कि आपका था 33,400 के करीब। और यहाँ पे अगर आपको ऑप्शंस में ट्रेडिंग करना है तो इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। आपको यहाँ पे 33,400 का पुट ऑप्शंस बाइंग करना है। और उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे नीचे साइड की तरफ आया, यानी यहाँ से आपका प्राइस ऑल द वे 32,800 के लेवल तक आया। और इंट्राडे लेवल के बेसिस पे बात करें तो लगभग आपका 33,200 के लेवल तक आया, यानी इंट्राडे में ये आपका 200 पॉइंट का डाउनफॉल मूव दिखाया है। और अगर आप यहाँ पे एट द मनी या in the money put options buy करेंगे तो यहाँ पे आपको आसानी से ऑप्शंस में भी 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। और फ्यूचर्स की बात करें तो फ्यूचर्स में आप 200 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से निकाल सकते हैं। तो बस आपको ये पैटर्न आइडेंटिफाई करना, उसके बाद आपको सही एंट्री पॉइंट, सही स्टॉप लॉस और सही टारगेट प्राइस फाइंड करना। पहला टारगेट के बाद आप चाहो तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी इस्तेमाल कर सकते हो, या नहीं तो आप चाहो तो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो, जो भी मन है वो आप काम कर सकते हो। उसके बाद दूसरा, यहाँ पे भी वही चीज़ हुआ है, आपका प्राइस नीचे से ऊपर तक गया है और यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे बायर्स का जो स्ट्रेंथ है वो कम हुआ, यानी बायर्स यहाँ पे थोड़े से कमजोर हुए। और स्ट्रेंथ गेन कौन को हुआ, यानी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग कौन हुए, यहाँ पे सेलर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुए हैं। और सेलर्स स्ट्रांग हुए मतलब प्राइस इस पार्टिकुलर लेवल से ऊपर नहीं जाएगा और इस पार्टिकुलर लेवल से प्राइस ऊपर भी नहीं गया, फिर प्राइस नीचे आया और इस लोअर लाइन करीब यानी सपोर्ट लाइन करीब वापस से बायर्स एक्टिव दिखे हैं। फिर प्राइस आपको ऊपर गया, लेकिन ये जो ग्रीन कैंडल है इसमें स्ट्रेंथ बिल्कुल भी नहीं है। फिर यहाँ पे रिएक्शन फ्रॉम द हमें टॉप यानी टॉप से रिएक्शन दिखाया और इस बार जो रिएक्शन दिखाया सीधे इस लोअर लाइन को यानी सपोर्ट लाइन को ब्रेक कर दिया। यानी जैसे ही सपोर्ट लाइन को ब्रेक किया हमें क्या पता चल गया कि यहाँ पे जो प्रॉफिट बुकिंग की प्रोबेबिलिटी थी वो यहाँ पे नहीं है, मतलब यहाँ पे सेलिंग प्रेशर देखने को मिल गया। और सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और यहाँ पे भी देख सकते हैं क्या बना आपका, ओपन इक्वल टू हाई बना, मतलब यहाँ पे जो हम ट्रेड ले रहे हैं उसका एक्यूरेसी लेवल लगभग आपका 80% करीब होगा। और इसी हाईएस्ट पॉइंट पे यहाँ पे हम क्या लेंगे, इसी हाईएस्ट पॉइंट पे यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। यानी यहाँ पे मेरा एंट्री पॉइंट वेल डिफाइन है। स्टॉप लॉस इस पर्टिकुलर लेवल से थोड़ा सा ऊपर स्टॉप लॉस रहेगा। Target price previous swing low ये है, ये हमारा टारगेट वन होगा। और सेम डे तो नहीं, उसके नेक्स्ट डे आपका
Same day.
रिपीट। उसके बाद देख सकते हैं सेम डे इसने टारगेट को हिट कर दिया, यानी यहाँ पे गिरावट कहाँ से दिखा है, लगभग आपका 33,300 के लेवल से हमने सेल किया था और सेम डे ये गिरा है लगभग आपका 32,700 के लेवल पे, यानी सेम डे लगभग आपका 600 पॉइंट का गिरावट दिखा है। ऑप्शंस या फिर कहीं पे भी ट्रेड करें, यहाँ पे ऑप्शंस में भी ट्रेड ले सकते हैं। सेम आप यहाँ पे चाहो तो 33,400 का पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हो और इस बार आपको ज़बरदस्त रिटर्न मिलता हुआ दिखेगा। लगभग ऑप्शंस की भी बात करें तो लगभग 200 पॉइंट हमें ऑप्शंस में मिल जाएगा और फ्यूचर्स की बात करें तो लगभग आपका 400 पॉइंट फ्यूचर्स में मिलता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से आप इंट्राडे में ज़बरदस्त प्रॉफिट बना सकते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी में भी, और ये स्ट्रेटजी स्टॉक्स में भी अप्लाई होता है, निफ्टी में भी अप्लाई होता है, सारे जगह पे आप अप्लाई कर सकते हैं, अलग अलग टाइम फ्रेम में अप्लाई कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल पे आते हैं और एग्जाम्पल जो हम ले रहे हैं अगला वो है विप्रो, और इसके हम यहाँ पे 2 आवर के चार्ट पे आ रहे हैं। देख सकते हैं विप्रो का 2 आवर का चार्ट। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ और उसके अंदर कुछ आपका green wait green wait candle है। यही पैटर्न हमें आइडेंटिफाई करना था और यही पैटर्न यहाँ पे हमें क्लियर कट मिलता हुआ दिखा। उसके बाद ये जो अपर लाइन है और ये लोअर लाइन है, यानी ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा, ये आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अब यहाँ पे भी दो प्रोबेबिलिटी हो सकता है। सबसे पहला कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो रहा और दूसरा कि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा। तो अगर प्रॉफिट बुकिंग हो रहा होगा प्राइस मैक्सिमम कहाँ तक गिरेगा, यहाँ तक गिरेगा, उससे नीचे नहीं गिरेगा। अगर सेलिंग प्रेशर होगा तो मैक्सिमम प्राइस आपका यहाँ तक जाएगा, उससे ऊपर नहीं जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे गिरा और इस लाइन को टच भी नहीं किया, इसके हाफ से ही प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाना स्टार्ट हो गया और उसके बाद ये अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दे दिया। मतलब यहाँ पे सेलिंग प्रेशर नहीं है, प्रॉफिट बुकिंग हुआ था और उसके बाद वापस से बायर्स यहाँ पे एक्टिव दिखे हैं। अब जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, अगला कैंडल जैसे ही जहाँ पे ओपन हो गया वो हमारा क्या बन जाएगा, वो हमारा बन जाएगा यहाँ पे एंट्री पॉइंट और यहाँ पे हम बाई करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम बाई करेंगे लगभग आपका 578 के लेवल के आसपास और पहला टारगेट प्राइस हमारा क्या होगा, ये जो लाइन है ये पहला टारगेट प्राइस होगा लगभग, यानी 585 हमारा पहला टारगेट प्राइस होगा, पहला स्विंग हाई होगा। तो देख सकते हैं इंट्राडे के लेवल के बेसिस पे, यानी ये हमें ब्रेकआउट मिला है लगभग 8 मार्च को और ये टारगेट को भी हिट किया सेम डे 8 मार्च को, यानी सेम डे यहाँ पे मुझे कितना का प्रॉफिट मिल गया। अगर हम पॉइंट की बात करें तो लगभग मुझे 7 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। परसेंटेज की बात करें तो लगभग आपका 1.5% करीब सेम डे यानी इंट्राडे लेवल के बेसिस पे प्रॉफिट देता हुआ दिखेगा। उसके बाद अगर आप बीटीएसटी की बात करें और प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया, काफ़ी ऊपर तक गया। यहाँ पर मैं आपको दिखा देना चाहूँगा इसके बाद प्राइस आपका कहाँ तक गया, ऑल द वे 605 के लेवल तक गया, यानी अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम दिखाया और इसको हम काफ़ी आसानी से आइडेंटिफाई कर लिए सिर्फ एक CandlESTICK PATTERN के बेसिस पे। तो यहाँ पे हमने क्या आइडेंटिफाई करते हैं, यहाँ पे हम कोई भी एक CANDLESTICK के बेसिस पे नहीं रहते, हम एक CANDLESTICK PATTERN आइडेंटिफाई करते हैं और वो पैटर्न हमें बताता है कि मार्केट का जो मोमेंटम है, जो सेंटिमेंट है, वो किस तरफ जा रहा है। और अगर हमें सही सेंटिमेंट का आइडिया मिल गया तो फिर हम आसानी से इंट्राडे हो, ऑप्शंस हो, फ्यूचर्स हो, उन सब में प्रॉफिट बना सकते हैं। और यहाँ पे आप चाहो तो विप्रो आपका एफ एन ओ स्टॉक्स है, यहाँ पे आप 570 का कॉल ऑप्शंस बाई करके आप यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो। और इंट्राडे के बेसिस पे बात करें तो यहाँ पे भी लगभग आपको दो से तीन पॉइंट का प्रॉफिट आपको ऑप्शंस में भी मिल गया होगा, अगर आप यहाँ पे एट द मनी या फिर in the money call options buy किए होंगे तो। और इसी तरह का एग्जांपल हमारे पास बहुत सारा, निफ्टी में बात करें तो यहाँ पे आपके पास फाइव मिनट में एग्जांपल देखने को मिलेगा, यानी यहाँ पे मैंने बताया था टाइम लिमिट का कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। और सेम स्ट्रेटजी यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपका ये जबरदस्त ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है और यहाँ पे प्राइस लोअर लेवल को टच किया लेकिन ब्रेक नहीं किया और यहाँ से अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिया। मतलब यहाँ पे क्या हुआ, प्रॉफिट बुकिंग हो रहा था और उसके बाद वापस से प्राइस आपका इंट्राडे में ये अब अपसाइड मूव दिखाया और यहाँ पे इंट्राडे में ही आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिला। लगभग आप यहाँ पे काउंट कर सकते हैं सौ पॉइंट का प्रॉफिट इंट्राडे मिल गया। अगर आप यहाँ पे लगभग फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का कॉल ऑप्शन भी बाई करते हैं तो वहाँ पे भी लगभग आपको तीस से पचास पॉइंट का प्रॉफिट ऑप्शंस में भी मिल जाता है। और यहाँ पे भी अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी सेम चीज़ हुआ है, हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला और प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला है। और ये निफ्टी में लेटेस्ट मूव है, आप देख सकते हैं लास्ट दो ट्रेडिंग सेशंस का ही मूव है, यानी आज यानी आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून है और लास्ट दो ट्रेडिंग सेशंस में ये अच्छा खासा इस तरह का पैटर्न फॉर्मेशन करके अपसाइड मूव दिखा है, जिसके बेसिस पे हम अपसाइड मूव को ईजिली आइडेंटिफाई करके प्रॉफिट बना सकते हैं और यहाँ पे हम कंफ्यूज होने से बच जाएंगे। यहाँ पे सबसे बड़ा क्या होता है, जो हमें कंफ्यूजिंग सिचुएशन रहता है, जहाँ पे हम मोस्टली कंफ्यूज होते हैं, जो रिटेल ट्रेडर कंफ्यूज होते हैं, वहाँ पे हम कंफ्यूज नहीं होंगे, यानी वहाँ पे जो हमारा डिसीजन होगा वो क्लियर कट डिसीजन होगा। और जहाँ पे कंफ्यूज होंगे वहाँ पे आपको लॉस होगा, जहाँ पे क्लियर डिसीजन होगा वहाँ पे प्रॉफिट के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। अगर लॉस भी होता है तो उस लॉस को हम आसानी से रिकवर कर सकते हैं। इसलिए अगर आप स्टॉक मार्केट में कोई भी डिसीजन ले रहे हैं तो अगर आप फुल्ली क्लियर हैं यानी हंड्रेड परसेंट श्योर हैं तभी लीजिए। अगर आप कंफ्यूजन में हैं तो लॉस से बचने के लिए आप उस ट्रेड को अवॉइड कर सकते हैं। तो जब तक माइंड में क्लियरिटी ना आए तब तक आप ट्रेड नहीं लीजिए। ये एक तरीका है जिससे आप लॉस को अवॉइड कर सकते हैं। अगला एग्जांपल है यहाँ पे आपका आईसीआईसीआई बैंक का। यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे हम एग्जांपल क्यों ले रहे हैं, अब यहाँ पे देखिए क्या कुछ हुआ है। ये आपका जबरदस्त ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया, उसके बाद प्राइस ऊपर गया, ऊपर के लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया। मतलब अगर इसको अपसाइड को लेवल को ब्रेक करना होता तो यहीं पे ब्रेक कर देता, यानी यहाँ पे अगर हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलता तो यहीं पे इस लेवल को ब्रेक कर देता, लेकिन ब्रेक नहीं किया। मतलब यहाँ पे हमें प्रोबेबिलिटी मिल रहा है कि सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। फिर प्राइस आपका नीचे आया और नीचे के लेवल को भी ब्रेक नहीं किया क्लोजिंग बेसिस। मतलब अब यहाँ पे हमें टोटली कंफ्यूज हो गए कि यहाँ पे हो क्या रहा, ना ही अपसाइड ब्रेक करा ना ही डाउन साइड ब्रेक करा। तो यहाँ पे हम इंतजार करेंगे। फिर गया, फिर इस लेवल को ब्रेक किया लेकिन क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक नहीं कर पाया है। अल्टीमेटली उसके बाद ये कैंडल ब्रेक किया तो अगला कैंडल ओपन होते ही क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं इस कैंडल में हमें रिजेक्शन फ्रॉम द बॉटम देखने को मिला, मतलब थोड़ा बहुत सेलर्स में स्ट्रेंथ हमें यहाँ पे कम देखने को मिला, लेकिन फिर भी हम बने रहेंगे। और यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे वो लगभग आपका 685 के लेवल पे यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। फिर प्राइस आपका ऑल द वे 75 के लेवल तक गया, यानी लगभग आपका डेढ़ परसेंट का रिटर्न दिया। और टारगेट प्राइस मेरा क्या होगा, previous swing low target price होगा, ये हमारा यहाँ पे टारगेट प्राइस होगा जो कि हिट नहीं किया और प्राइस आपका ऊपर गया, यानी यहाँ पे मेरा एसएल भी आपको हिट होता हुआ दिखा। तो कभी-कभी आपका इस तरह का यहाँ पे भी एसएल हिट हो सकता है, कोई भी स्ट्रेटजी 100% फुल प्रूफ नहीं होता है। तो मैंने आपको बता दिया कि एक सिचुएशन में आपका स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है, आपको इससे भी ओवरकम करना पड़ेगा और आपको इसके साथ बने रहना पड़ेगा। अगर आपका स्टॉप लॉस भी हिट होता है तो हिट होने दीजिए, आपको आगे प्रॉफिट बना के देगा। लेकिन ये सारा स्ट्रेटजी के बेसिस पे डायरेक्ट आप मार्केट में मत उतर जाओ। सबसे पहले आप पेपर ट्रेडिंग कर लो, यानी लगभग एक महीने आप बैक टेस्टिंग कर लो, और वहाँ पे अगर आपको ये सारा कुछ सटीक बैठता है, आपके अकॉर्डिंग सही रहता है, तो फिर आप इसको आप आगे भी लाइव मार्केट में इंप्लीमेंट कर सकते हो। और लाइव मार्केट में अगर आप इंप्लीमेंट करने जा रहे हो तो छोटे छोटे अमाउंट से इंटर करो, यानी thousand, two thousand, three thousand, below five thousand के अमाउंट से यहाँ पे आप ट्रेडिंग करो। उसके बाद अगर ये सटीक बैठता है, उसके बाद आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा, फिर आप इसके बेसिस पे लार्ज ट्रेडिंग कर सकते हैं, लार्ज अमाउंट से ट्रेडिंग कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये कॉन्सेप्ट सही लगा होगा। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट सही लगा है प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि इस तरह के और भी वीडियो हम आपके साथ रेगुलर बेसिस पे शेयर करते रहेंगे। और यहाँ पे कुछ भी कंफ्यूजन या डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।